हेलो प्रेंस मैं डॉक्टर नगेंदा थालोर अभी बारिस का मोसम स्टार्ट हो गया है और इस बारिस के मोसम में बहुत से सनेक बैट के केसे सामने आ रहे हैं और यह snakebite case is mostly ruler area में जो काम करते हैं , placing farmers. उन में ज़दा देखने को मिलते हैं snakebite के कारण बहूत सारे लोगों को अपनी जान गवानी परती है युद्धिक उनको अलग्य इस लिधियम लोगर लोगों के बारे में और वह कुछ localais दियू yo हैं तो आज की लीमी इसकेस करेंगे कि इसनेक बाइट का ट्रीटमेंट इसकाअ ओर You सकते हैं साइक यहER होता है हुआ मेली दो तरह का हुटा है एक रहता है न mini-rozyолж- defines अल्य हेल ज्यो जीन कोब्रा है इन्य में पाया जाता है और यह आप नर्व सिस्टम को делать जिससे आपके आउंकों की पुतली का नीचे गेराना ऑना कोसले नुलिंए में दिक्त होना इस और सार हो जो है दीह कुन को क्लोटिंग रहता है उसके टेंडेंशी को खतम कर देता है और कोगलोपेती कर देता है यानि कि आपका पून पतला हो जाता है और जगह जगह से ब्लीडिंग होने लग जाती है जब भी आपको स्नेक बाइट करता है या साप काट लेता है तो आपको क्या नहीं करना है साप काटने के बाद में आपको उस साप को पकड़ने के लिए है उसको मारने के लिए उसके पीछे नहीं पड़ना है जिस जगह पे साप ने काटा है वहाँ पे आपको कोई लोकल इंसीजन नहीं लगाना है साप के काटी भी जगह पे मूञ लगाके कोई सक्षन के नहीं करना बेंगा करना बistक जहां साप काटा उपर आपको टाइट एप कोई दावा नहीं लगानी है उस जगह को जलाना नहीं है ऐसा कुछ भी नहीं करना है और पेसेंट को कोई जैसे ड्रिंक नहीं देना है एलकोल नहीं देना है या घी नहीं पिलाना है यह कुछ भी नहीं करना क्यूंकि यह सारी चीजें हैं इन में कोई medical benefit नहीं देखा गया है और यह सब चीजें हैं जो आपको hospital पहुंचाने में डिले करवाती हैं आपके infection की rate को बढ़ाती हैं वहां पे local site पे आपकी bleeding बढ़ा देती हैं और आपके जहर को फैलने की अगयती को तेज कर देती हैं इसलिए यह वाले सारे treatment कुछ भी नहीं करने हैं इनके साथ आप patient को किसी tonत्री नहीं लेके जाना है आपको जल्दी से जल्दी से पेसेंट को hospital पहुंचाना है अप साप काटने के बाद में आपको क्या करना है साब काटने के बाद में सबसे पहले आप उस पेशेंट को रियोश्योय करें यानि उसको सांत करवाएं, उसको साम्तना दें कि डढने की कोई बात नहीं है उसको आप रिलेक्स रखें क्यूंकि जैसे जो भी सनेक बाइट करते हैं उनमें 70% जो सनेक बाइट या साप काड़ते हैं वो जरीले नहीं होते हैं और जो जरीले साप होते हैं उनमें भी 50% होते हैं जो कि ड्राइट करते हैं यानि वो वहाँ पे काड़ते हैं लेकिन वो वहाँ पे जहर नहीं छोड़ते हैं इस लिए डरने के बाद नहीं है गब राने के बाद नहीं है दूसर्रा काम यह करें जहां भी बायट कररहे हैं उसके आसपास यह थी कोई tight clothing है कोई ring है कोई wrist watch है या कोई chain है तो वह सब आप remove कर दे तीसरा जहां भी बाइट कर रहा है उसके ज़स्ट ऊपर आप एक हलका बैंडेज या कुछ कपड़ा हो तो वह आप उस पे बांद दे पैर पे या हाथ पे और इतना ही टाइट करें कि एक फिंगर उसमें इजिली आप उसमें फिंगर उसमें जा सके ताकि आपके वह ब्लड फलो को नहीं रोके वह उनली लिंफेटिक्स को ब्लो कर दे जिसे कि आपका जहर जल्दी ना फेले उसके बाद में जहां भी बाइट कर रहा है उस पार्ट को आप इमोबिलाइज करना है यानि उस पार्ट को ज्यादा हिलाना दूलाना नहीं है उसके लिए आप कोई ड़न डाले क वह इस्टिक ले और उसको किसी बेंडेज या कपड़े से लेके उस जगह पे बांदे जाकि ज्यादा मोमेंट नहीं हो और जहर आपका जल्दी ना फेले जहां भी बाइट कर रहा है उस पार्ट को आप अपने हार्ट के लेवल से नीचे रखें ये सब करने के बाद में आ आपको कुछ ट्रीक्मेंट दिये जाता है जैसे हिया आप अहुंछ च ouvert जो होaufen्चेंची का डॉक्र आपको चैक करता है आपका जैसे हेईर वे है यानि आपका गला है और नाक है kle também to नहीं है कुछ और आपका सऊंस सॉझ चल रही है आपका जो बेetNIंग सहीं चल रहा है और यू यू प्लूट डिया जाता है है यह सब चेकth करने के बाद में आपका बाय्ट कर रहा है उस local site को examine करना किए और आपका systemic insemin किया जाता है की जहर कितना पहला है या कितना असर हुआ वा है तो local site पी देख्ते हैं आपका घ्हाव कितना है ऑस व्क कटनी हैinin स्वेलिंग है कि नहीं, वहां पर कोई भोडा नहीं बनावाई है या कोई सकीन वहां की बलेख हो गया है सूजन है, वहां पर कितनी ज्यादा फैली हुई है, वह सब देखा जाता है इसके साथ में यह भी देखते हैं कि आपके जैसे कई गम से ब्लेटिंग तो नहीं हो और ये मसुड़े से खून तो नहीं आ रहा है्या पिर आपके सांस में दिक्त तो नहीं हो रही है और आपके आँखों की सूरी नहीं गिर रही हैं ये सब चेक किया जाता है आपके कुछ blood test करे जाते हैं blood test में जैसे आपका complete blood isesti blood count रहता है CDC किया जाता है जिसमें आपका hemoglobin और plate rate देखी जाती है आपका renal function test cek किया जाता है urgent test किया जाता है ECG करते है ECG में इन टेस्ट के साथ में दो important test रहते हैं जो यह बताते हैं कि आपके body में जहर प्हला है यह इसका कितना असर है तो एक रहते है 20 Minute WBCT यानि 20 Minute Wholn Blood Coagulation Test 20 Minute Whiral Blood Coagulation टेस्ट में इक़ की test golden hair के Mizra जो need and clean रहती है उसमें 2.0 ml blood लिया जाता है और उसको 20 मिट के लिए बिना दिश्टब किये एक दिगार रख देते हैं 20 मिट के बार में आप उस टूट को ठोड़ा टिल्ट करके आप देखते हैं कि जो ब्लड है वो जम गया है या नहीं जम जाता है इसका मतलब आपके ब्लड में भी जहर नहीं पहला है उसका ऐसा नहीं है यह आपने टिल्ट किया और वैसे का वैसे ही बतला है जमता नहीं है इसका मतलब आपके कून में जहर फैल गया है आपको ब्लेडिंग होने की टेंडेंची बढ़ गई है और यह जो टेस्ट है यह पोजिटिव आता है फून जमता नहीं है इसका मतलब आपको किसी वाइफलने काटा है दूसरा टेस्ट रेता है जो सिंगल ब्रेत काऊंट टेस्ट रेता है यह नि्यान्यापकू एक सांस में काउंटिंग करना है नुर्मल आदमी एक सांस में तीज तर दिस तद काउंट्ड कर सकता है जैसे आप एक गेरा तेस्पलों एकडं़ रख सकते हैं इसका मदल आपको किसी कोबरा ने या करेट ने काट आपकी बोड़ी में निरोटोक्षिन फैल गया है तो ये दो इंपोर्टेंट टेस्ट हैं जिसे आपके बोड़ी में जैर फैला या नहीं उसका एडिया लग जाता है यह सब करने के बाद में आपके जो डेफिनेट टीनेंट रहता है जिसको एंटिडोट है जिसको रहता है लेकिन जिन चौन के कुछ सिम्टम ज्यादा रहते है उन लोगों के दिये जाता है जैसे जिनका लोकल वाँ से बाइट साइट पर ब्लीडिंग हो रहे हैं जरी तोटनी मिंट डब्ली सिर्प्राइए वंसके ज्यादा रखा प्रविए लाग से कम हैं और देंके टोप्रेस हो रहे हैं और लिंप नोंड इनमें स्वेलिंग हो रही है जिनको जो यूरियों नहीं आ रहा है या यूरियों एकदम रेड कलर का या बलेक कलर का आ रहा है ये सिंटम जिनको रहते हैं उनको फिर ये एंटी स्नेक विनम लगाया जाता है एंटी स्नेक विनम जो रहता है ये जो कोमन जो जहरीली जाती होती है साक की उनको मिला के बनाए जाता है मेली चा sigu जाती रहती है वो पोजनियों से रहती है जनमें Ebola है आफ जो जहर है उसको यह जोंटी सने की वीनवे किनम है वो कतम कर देता है किंगा ल唯ें नहीं है यदि आपके mild symptom है तो आपको 5 वाइल दिया जाते हैं और यदि आपके moderate symptom है तो आपको 5-10 वाइल देने पड़ सकते हैं यदि symptom बहुत ज़्यदा severe है तो आपको 10-20 वाइल भी दिया जाते हैं यह anti-snake एक powder के form में आता है और इसके साथ में 10 ml का पानी भी आता है एनेस आता है फिर इसमें mix कर लिया जाता है इसको और इसको फिर slowly दिया जाता है यह anti-snake venom देने के बाद में आपको आदी गंटे में आपको इनका फाइदा मालूम होने लग जाता है आपके improvement होने लग जाता है और हर 6 गंटे के बाद में यह reassessment किया जाता है और यह पुलीम को डिया जाता है इस तरह से आपको जो भी बोर्डी में में जहर है वह दिरें डेलाई हो जाता है व्हों पर आप diff unoorns saaf साथ में कुछ सपोर्टिव ट्रीटमेंट भी दिया जाता है जैसे यह आपको कोगलोपेटी बहुत ज्यादा हो रही है तो आपको जैसे फ्रेस प्रोजन प्लाजमा है या वोल्ट भी चड़ाया जाता है या दिया जाता है यह यह आपको नीरोडोक्षिन है यानि आपके घणा जाता है कि यह आपको सांस में दिक्त होती है तो आपको एंडो ट्रेटर केल टूब भी डाली जा सकती है। उसी कि सनेकपयट करता है वह तो भड्स दाना करता हुआ डेक्टरिया को छोड़ है आप बिना टेंशन के और बिना घबराये अपना डेपिनेट ट्रीटमेंट लेने के लिए आप होस्पिटल पहुंच आते हैं तो आपका प्रोपर ट्रीटमेंट हो जाता है और आपकी लाइफ को बचाए जा सकता है और कुछ लोग रहते हैं गाहों में या जो जिनको ज्य ट्रीटमेंट पोसीबल है और इसके एंटी स्नेक विनम मोस्टली है जगह पे मिल जाते हैं तो इसलिए जाम जैसे भी स्नेक बाइट करता है आप प्रोपर ट्रीटमेंट लें होस्पिटल जाए और कि नी पुरानी चीजों में या सुनी-सुनाई बातों में इस्वासना कर तर्याँ अए च्प्रेश आखषा टी ने अवित ओंजा टे ले इसके लिजह से आख़ानी लेक सते हैं और कि भ дав बातों में से उल एक हरतम दंधी जिए उलम सुएंचली जाती होस्टेष एंटियों नेति करते हो प्रोपर ग्र समाते हैं ऑल दम यो एक्क दषार के दते स्